Hello everyone, welcome to KNOWLEDGE PLUS। इस वीडियो में हम कॉन्टिनेंट को रिवाइज करने जा रहे हैं। तो इसके पहले हम लोग Asia, America, Africa, North America और साउथ अमेरिका, ये चार कॉन्टिनेंट को रिवाइज कर चुके हैं कॉन्टिनेंट के रिवीजन सीरीज में। आज हमारा पांचवा वीडियो है। आज हम लोग यूरोप को रिवाइज करने जा रहे हैं। ठीक है, ये वीडियो मेन टारगेट करता है upsc exam को, आने वाले जो upsc PT का exams है 2020 का, ठीक है, उसके लिए टारगेट करके बनाया गया और मेनली revision पर्पज से बनाया गया, इस, इसलिए इसमें डिटेल में नहीं बताया गया, इसमें बस जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है और रिवीजन पर्पज़ के लिए बनाया गया। ठीक है, क्विक रिकैप के लिए। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो यूरोप जो है एक छोटा कंटिनेंट है, सबसे छोटा नहीं है लेकिन सेकंड लास्ट कंटिनेंट है, जो sixth rank sixth in area, छठे नंबर पे आता है और इसका एरिया इतना है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। एक ये जो है इसका लैटिट्यूडल एक्सटेंट कितना है, तो 34 डिग्री 51 नॉर्थ से लेकर के 81 डिग्री नॉर्थ तक, यानी कंप्लीटली नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में पड़ता है। और इसका जो लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट है 24 डिग्री वेस्ट है 69 डिग्री ईस्ट तक, यानी कि ये दोनों में पड़ता है। तो यदि हम लोग इस तरीके से यहाँ पे देखा जाए तो कहाँ पड़ेगा, तो ऐसे आएगा। ठीक है, प्राइम मेरिडियन है, इक्वेटर है, तो ये दोनों में मतलब कि ईस्टर्न और वेस्टर्न दोनों हेमिस्फीयर में और पूरे के पूरा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में पड़ता है। ठीक है, it is bounded with the Arctic Ocean in the north, इसका नॉर्थ में आर्कटिक ओशन है, Atlantic Ocean in the west, west में अटलांटिक ओशन है, Mediterranean Sea in south, south में मेडिटेरियन सी है, और ईस्ट में जो है एशिया से है, तो एशिया से सेपरेट कैसे है, तो यूराल माउंटेन के द्वारा, कैस्पियन सी के द्वारा, है ना। एशिया और यूरोप का बाउंड्री कहाँ कहाँ बनता है, हम लोग एशिया वाले मैप में, मतलब एशिया वाले में अच्छे से पढ़े थे। ठीक है, Ural mountain, Caspian Sea, Caucasus mountain, इतना जगह जो है इसका बाउंड्री बनता है। और कहाँ कहाँ बनता है, और भी दो जगह बनता है। ठीक है, तो हम लोग एशिया वाले में उसको पढ़े थे, यदि आपको नहीं देखें तो ज़रूर देखें। Europe is made of several peninsula. Peninsula उसको बोलते हैं जो तीन तरफ से पानी से घिरा रहता है, जैसे इंडिया का साउदर्न टिप जो है वो पेनिनसुला कहलाता है। तो यूरोप में बहुत सारा पेनिनसुला है और आइलैंड, बहुत सारा आइलैंड भी है। Most of the land is within a few hundred kilometre of the sea. As large arms of sea have penetrated deep into the land. तो यूरोप में जो है काफ़ी अंदर तक ऐसे पानी घुसा हुआ है, फिर ज़मीन ऐसे निकला हुआ है, ठीक है, इस तरीके से है। तो इसलिए इसका कोस्ट लाइन काफ़ी ज़्यादा है। It provides good sites for natural harbour and port. तो ज़्यादा कोस्टल साइट है तो हार्बर भी ज़्यादा होगा, नेचुरल पोर्ट भी ज़्यादा होगा। Many of bays and sea surrounding this continent are shallow. बहुत सारा जो सी या बे, जो बे ऑफ बंगाल टाइप का या फिर ना, तो बे किसको बोलते हैं ज्योग्राफिकल टर्म में आप यदि इसको पढ़े होंगे, है ना, तो बे और सी जो है इस, इसके चारों ओर के जो बे हैं, है ना, और सी जो है काफ़ी सैलो है, ज़्यादा गड्ढे नहीं हैं, ज़्यादा गहरे नहीं हैं। They offer one of the best fishing ground in the world. ये यहाँ पे फिशिंग ग्राउंड काफ़ी अच्छा होता है। फिशिंग ग्राउंड कहाँ पे अच्छा होता है, जहाँ पे हॉट करेंट और कोल्ड करेंट है ना, हॉट वाटर करेंट जो ओशियनिक करेंट होते हैं, तो गर्म और ठंडा वाला जो ओशियनिक करेंट होते हैं दोनों जहाँ पे मिलते हैं वहाँ पे एक अच्छा सा फिशिंग ग्राउंड बनता है। तो आप मैप में यदि देखेंगे तो यहाँ पे कोल्ड करेंट और वार्म वाटर करेंट दोनों यहाँ पे मिलता है, इसलिए एक अच्छा सा फिशिंग ग्राउंड प्रोवाइड कराता है। Europe is drained by many navigable rivers. Europe में बहुत सारे नेविगेबल रिवर्स हैं। नेविगेबल रिवर का मतलब जिसमें नाव हम लोग चला सकते हैं। जैसे बहुत सारे रिवर नेविगेबल नहीं होते हैं, क्यों? क्योंकि अचानक से वो ऐसे हो जाते हैं, मतलब कि उस पर फॉल बन जाता है, फिर ठीक ठाक जाते हैं, फिर फॉल बन जाता है। ठीक है, तो इसलिए उन्हें, या फिर बहुत ज़्यादा मुड़ावदार ऐसे ऐसे नदी कोई होता है तो उसमें नेविगेबल नेविगेशन नहीं किया जा सकता, उसमें नाव नहीं चलाया जा सकता। लेकिन यूरोप में जो रिवर है अधिकांशतः उसमें नेविगेबल है। इन द नॉर्दर्न पार्ट, तो इसका पॉलिटिकल डिवीजन हम लोग देख लेते हैं। तो in the northern part Iceland, Norway, Sweden and Denmark, ये नॉर्दर्न पार्ट में कौन कौन है, तो उनको हम लोग स्कैंडिनेवियन कंट्री बोलते हैं। तो याद रखिए स्कैंडिनेवियन कंट्री किसको किसको बोलते हैं, नॉर्वे, स्वीडन, डेनमार्क, आइसलैंड, ये चार कंट्री को हम लोग स्कैंडिनेवियन कंट्री बोलते हैं। कौन कौन, तो नॉर्वे, स्वीडन, डेनमार्क, आइसलैंड, ठीक है। A large part of Russia and nine independent republic of the former Soviet Union are part of Europe, ठीक है। तो रसिया का, रसिया जो है एक ऐसा कंट्री है जो दो कंटिनेंट में आता है, एशिया और यूरोप दोनों में आता है, ठीक है। इसके अलावा टर्की भी है, दो देश में आता है, ठीक है। तो रसिया का एक बड़ा सा हिस्सा और उसका नौ पार्ट जो है उससे जो टूटा था यूएसएसआर जो पहले था, उससे टूट करके जो भी कंट्री बना था, ठीक है। तो कौन कौन था, इस्टोनिया, लिथुआनिया, लाटविया, इसको हम लोग बाल्टिक स्टेट बोलते हैं, ठीक है। ये तीनों को जो है, ये, ये तीनों भी जो है यूएसएसआर से ही टूटे थे, ठीक है। तो इसको हम लोग बाल्टिक कंट्री बोलते हैं। कौन कौन, इस्टोनिया, लिथुआनिया एंड लाटविया, ठीक है। इसको हम लोग बाल्टिक नेशन बोलते हैं। Belgium, the Netherland and Luxembourg are called low countries, ठीक है। बेल्जियम, नीदरलैंड और लग्जमबर्ग, ये तीनों को लो कंट्रीज बोलते हैं, ठीक है। Yugoslavia, Yugoslavia, Slovenia, Croatia, Bosnia, Macedonia, Bulgaria, Greece, Romania, Albania, इसको हम लोग बाल्कन स्टेट बोलते हैं। तो बाल्कन स्टेट में बहुत सारा आता है, है ना। पहले हम लोग पढ़े बाल्टिक स्टेट पढ़े, ठीक है। उसके बाद फिर हम लोग स्कैंडिनेवियन कंट्री के पढ़े थे, है ना। फिर बाल्टिक स्टेट के बारे में पढ़े, अब बाल्कन स्टेट के बारे में पढ़े इतना सारा। तो उसमें कौन कौन आता है, Yugoslavia, Slovenia, Croatia, Bosnia, Macedonia, Bulgaria, Greece, Romania, Albania, है ना। इसको जो है बाल्कन स्टेट बोलते हैं। यूरोप का जो कंट्री है काफ़ी छोटा छोटा कंट्री है। Italy and Greece situated in the southern Europe, Italy और ग्रीस जो है सदर्न यूरोप में पाया जाता है। वेटिकन सिटी एक स्मॉल और इंडिपेंडेंट स्टेट है जो रोम का हिस्सा है, इटली के अंदर में ही है, लेकिन वेटिकन सिटी एक अलग कंट्री बना है, तो ये दुनिया का सबसे छोटा कंट्री माना जाता है। It is the seat of the pope, यहाँ पे पोप रहते हैं, and headquarter of the Roman Catholic Church, यहाँ रोमन कैथोलिक चर्च का हेडक्वार्टर है। The British Isles include two main island of Ireland, तो ब्रिटिश आइसल्स में कौन कौन दो आयरलैंड के आते हैं, Northern Ireland and Irish Republic. तो जैसे आयरलैंड एक कम्प्लीटली एक आइलैंड की तरह है, ठीक है, जिसका उत्तर नॉर्थ वाला हिस्सा नॉर्दर्न आयरलैंड है, नीचे वाले को आयरिश रिपब्लिक बोला जाता है। और जो नॉर्दर्न आयरलैंड है ये यूके का हिस्सा है, है ना। यूके में यूके क्या होता है, तो जैसे यूके में चार कंट्री आते हैं, इंग्लैंड, वेल्स, स्कॉटलैंड और नॉर्दर्न आयरलैंड, ये चारों मिलाकर के यूके बनता है, ठीक है। तो और फिर पूरा को मिला दिया जाए, मतलब आयरलैंड वाला पूरा हिस्सा मिला दिया जाए और इधर का मिला दिया जाए तो उसको ब्रिटिश आइसल्स बोलते हैं। तो ब्रिटिश आइसल्स में आइलैंड आता है नॉर्दर्न आयरलैंड और Irish Republic and Great Britain. Great Britain में कौन कौन आता है? तो स्कॉटलैंड, वेल्स एंड इंग्लैंड। तो ऐसे आप समझ सकते हैं इंग्लैंड और वेल्स, ठीक है, और स्कॉटलैंड, इसको मिलाने के बाद बनता है ग्रेट ब्रिटेन। और स्कॉटलैंड, वेल्स, इंग्लैंड, ये इसमें यदि नॉर्दर्न आयरलैंड को जोड़ दिया जाए तो बनता है यूके, ठीक है। इंग्लैंड, वेल्स, स्कॉटलैंड और नॉर्दर्न आयरलैंड मिलाकर के बनता है यूके। ये तीनों को मिलाकर सिर्फ बनता है ग्रेट ब्रिटेन। और पांचों को मिला दिया जाए, मतलब आयरिश रिपब्लिक, मतलब आयरलैंड वाला पूरा हिस्सा, और इंग्लैंड, वेल्स और स्कॉटलैंड, तो बनता है ब्रिटिश आइसल्स, ठीक है। यूरोप और एशिया को कॉमनली जो है यूरेशिया बोल दिया जाता है, पहले भी आप पढ़े होंगे, या फिर ज्योग्राफी में यूरेशियन प्लेट भी होता है। अब इसके फिजिकल फीचर के बारे में पढ़ते हैं तो इसको मेनली चार फिजिकल डिवीजन में बांटा गया है। पहला है the northern north western highland, यानी कि यूरोप के नॉर्थ वेस्ट वाले इलाके में हाईलैंड है। It extend from Finland through Sweden, ये फिनलैंड से स्वीडन होते हुए Norway and the British Isles to Iceland, ठीक है। The northern part of highland is called Fenno Scandian shield. जो आयरलैंड का, सॉरी, जो नॉर्दर्न हाईलैंड का जो पार्ट है उसको फेनो स्कैंडिनियन शील्ड बोल जाते हैं। This shield rocks are the oldest rocks in Europe. ये जो इसमें जो रॉक्स पाए जाते हैं यूरोप के सबसे पुराने रॉक हैं। Where glacier have scraped out of sedimentary rocks. The area is fairly rich in metallic minerals. इसमें कई सारे मेटेलिक मिनरल पाए जाते हैं, जैसे iron, copper, but it is almost without fossil fuel. लेकिन इधर फॉसिल फ्यूल नहीं मिलता, जैसे कोल, पेट्रोलियम, नेचुरल गैस नहीं मिलता है, ठीक है। The soil are coarse, soil जो होते हैं coarse and less fertile in the shield. यहाँ पे सॉइल जो है लेस फर्टाइल होते हैं। The western edge of shield is buckled with mountains, ठीक है। इसका जो वेस्टर्न शील्ड है उधर माउंटेन पाया जाता है, माउंटेन से घिरा हुआ है। Along the Norwegian coast they reach into the Atlantic Ocean creating fjords, ठीक है। They are deep valley cut by glacier now filled with sea water. तो उधर जो है जैसे समुद्र उधर इतना मतलब कि अंदर तक सी जाने का रीज़न यही है कि उधर पहले पहाड़ था, जब कम्प्लीटली लगभग ख़राब हो गया, मतलब बर्बाद हो गया ऐसा बोल सकते हैं, डिस्ट्रॉय हो गया है, ठीक है। तो उस जो वैली उसका था उसमें पानी जम गया, तो अब जाकर के सी बन गए हैं। द नॉर्थ यूरोपियन प्लेन क्या है, it extend from Ural in the east. जो नॉर्थ यूरोपियन प्लेन मतलब कि यूराल माउंटेन, इधर एशिया इधर यूरोप था, तो यूरोप के लिए तो ईस्ट ही हो गया ना। तो it extend from Ural in the east to the Atlantic coast in the west. तो नॉर्थ यूरोपियन प्लेन पूरे ईस्ट से लेकर वेस्ट तक है पूरे यूरोप में। Its westward extension may be seen in the British Isles. इसका जो westward extension British Isles, British Isles में क्या होता है हम लोग अभी डिस्कस किए थे। The plain is broadest in the eastern part and narrowest toward the west. तो प्लेन जो है ईस्टर्न पार्ट में चौड़ा है और वेस्ट पार्ट में थोड़ा पतला है, नैरो है। The plain is bounded in the north by the White Sea. Plain के उत्तर में जो है वाइट सी है और नॉर्थ वेस्टर्न हाईलैंड, ठीक है। And in the south by the central upland, south में सेंट्रल अपलैंड है। It its landscape is low flat and gently rolling. तो प्लेन है तो उसका तो हाइट लो ही होगा, मतलब कि उसका जो एल्टीट्यूड होगा लो होगा। It has long been an important farming area, ठीक है, बहुत पहले से एक इंपॉर्टेंट फार्मिंग एरिया है। In some cases hills have been eroded into basin such as London and Paris basin. कहीं कहीं हिल्स को इरोजन हो गया है, मतलब हिल्स को कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय कर दिया गया ह्यूमन के द्वारा। अब वहाँ भी जो है मतलब कि फटा क्या बोलते सकते हैं उसको, फार्म एरिया जैसा बन गया है, है ना, प्लेन एरिया बन गया है। This plain is drained by various navigable rivers. तो जैसा भी हमने पढ़ा कि यूरोप में बहुत सारे नेविगेबल रिवर्स है, तो यहाँ नेविगेबल रिवर्स कौन कौन है? तो Seine river, Rhine river are most important joining the English Channel और नॉर्थ सी रिस्पेक्टिवली। तो सीन रिवर जो इंग्लिश चैनल में फ्लो करती है और राइन रिवर जो है नॉर्थ सी में फ्लो करती है। डानूबे जो रिवर है, Danube, Dnieper, Don and Volga the other important river. In several places this plain is underlaid with deposit of high grade of fossil. तो इस प्लेन वाले इलाके में कहीं कहीं फॉसिल फ्यूल मिलता है, कोल, पेट्रोलियम, नेचुरल गैस मिलता है। This deposit extend in North Sea where oil exploration production of large scale now taking place. और ये डिपॉजिट जो है नॉर्थ सी तक जाता है, जहाँ पे हाल फिलहाल में ऑयल एक्सप्लोरेशन किया जा रहा है, ठीक है। अब पढ़ते हैं सेंट्रल, सेंट्रल अपलैंड के बारे में। It consist of mountain, hill and plateau. इसमें क्या क्या पाया जाता है? तो माउंटेन पाया जाता है, हिल पाया जाता है, प्लेट्यू पाया जाता है। The Meseta in Spain and Portugal, the Massif Central and Jura mountain in France, Black Forest in Germany, तो ब्लैक फॉरेस्ट जर्मनी में है, and several low ranges Czech and Slovak Republic are part of this region. तो सेंट्रल अपलैंड के रीजन कौन कौन है? तो इसमें माउंटेन, हिल और प्लेट्यू तीनों आता है इस अपलैंड में, है ना। और तो कौन कौन आते हैं? तो पुर्तगाल और स्पेन का मेसेटा वाला हिस्सा, the Massif Central and Jura mountain in France, Black Forest in Germany, several low range Czech and, Czech and Slovak Republic इसके रीजन है। टू मेजर रिवर, इसमें दो मेजर नदी है, राइन और Rhone. Flow through the region है broad valleys. Rhine flow northward where the Rhone flow southward. Rhine जो है नॉर्थवर्ड फ्लो करती है और रोन जो है साउथवर्ड फ्लो करती है। A canal connect the two river, एक कैनाल की मदद से दोनों रिवर को ज्वाइन किया गया। It is possible to cross the continent through waterways. तो इस तरीके से हम देख सकते हैं कि जैसे ये नॉर्थवर्ड फ्लो करे तो ये साउथवर्ड है, दोनों के बीच कैनाल बना दिया गया। तो इससे क्या पता चलता है कि पूरे कॉन्टिनेंट को हम लोग नेविगेट कर सकते हैं वाटर की मदद से, मतलब कि वाटरवेज से हम लोग जा सकते हैं। नेक्स्ट है the Alpine system. This is chain of high mountains located in the south. Alpine system जो है साउथ में, मतलब कि यूरोप के साउथ में लोकेटेड है, जिसमें कई माउंटेन है। The ages of this is same as the Atlas mountain in Africa. इसका जो एज है, सब माउंटेन का जो एज है सेम है एटलस माउंटेन जो अफ्रीका के उसकी एज से, या फिर रॉकी माउंटेन जो नॉर्थ अमेरिका में उसकी एज से। The chain stretches from Atlantic Ocean the west to Caspian Sea in the east. तो चेन जो है पूरा है अटलांटिक ओशन से लेकर कैस्पियन सी तक, ठीक है। हर हल्का फुल्का एशिया में भी चला जाता है। This mountain of high peaks, इसका पीक काफ़ी हाई है। Steep slopes and deep valleys. Mount Blanc, ठीक है, Mount Blanc is the highest peak of Alps. Alps जो है यूरोप में है, उसका सबसे हाईएस्ट पीक, पीक कौन है? तो माउंट ब्लैंक है। The other important mountain ranges are Pyrenees, Carpathian, Caucasus mountain. Caucasus mountain ये एशिया और यूरोप के बीच में है, मतलब एशिया और यूरोप के बीच में बाउंड्री बनाता है। The highest mountain peak is Europe, Mount Elbrus. और हाईएस्ट पीक जो है पूरे यूरोप का माउंट एल्ब्रस है, ठीक है, जो कॉकस माउंटेन पे है।
तो माउंट ब्लैंक जो है आल्प्स का हाईएस्ट पीक है और माउंट एल्ब्रस पूरे यूरोप का हाईएस्ट पीक है, ठीक है, जो कॉक्सस माउंटेन पे है। This mountain system generally have a series of ranges run parallel to one another forming folds. Such fold mountain develop when the land is gradually compress. तो फोल्ड माउंटेन कब बनता है, दूसरा प्रोसेस जियो जियोमॉर्फोलॉजी का है। बस इतना याद रखिए कि दो नज़दीक आता है, दो प्लेट जब नज़दीक आता है तो कंप्रेस होता है, ठीक है, जिसके कारण से फोल्ड माउंटेन बनता है। अब यहाँ के क्लाइमेट के बारे में पढ़ते हैं। The major part of continent lies in temperate zone. तो एक कम जो है कंटिनेंट है, मेजर पार्ट इसका टेम्परेट जोन में पाया जाता है। But considering it latitude Europe climate is described as mild, ठीक है। तो यहाँ का लेकिन फिर भी क्लाइमेट जो है माइल्ड क्लाइमेट है, मतलब ज़्यादा गर्मी ना ज़्यादा ठंडा पड़ता है। Several factor like relief, its proximity to the seas and westerlies, तो बहुत सारा फैक्टर उसका, इसका रिलीफ, प्रॉक्सिमिटी टू द सीज मतलब कि लगभग हर इलाका समुद्र के किनारे है। नॉर्थ अटलांटिक वेस्टर्लीज जो है इन्फ्लुएंस द क्लाइमेट यूरोप और make it mild. Europe lies in the region of westerlies, Europe जो वेस्टर्ली वाले रीजन में पड़ता है। वेस्टर्ली के कारण इंडिया में भी बारिश होता है, जो ठंडा के मौसम में जो बारिश होता है जनवरी फरवरी के आसपास, वो वेस्टर्लीज के कारण ही होता है। As most of the time the wind blows from south west, <clears throat> अधिकांशतः समय जो विंड जो है साउथ वेस्ट से ब्लो करता है। Since there is no mountain system from north to the south, there is no obstruction of these winds, तो इस, ये सब विंड का कोई ऑब्स्ट्रक्शन नहीं है। साउथ वेस्ट से विंड आता है लेकिन कोई ऑब्स्ट्रक्शन नहीं है। As a result wind blows deeper into the land and modify the temperature. The warm water of North Atlantic drift, North Atlantic drift का जो वार्म वाटर है keep the sea along eastern Europe ice free. तो जो सी है उसको आइस फ्री रखने का कारण क्या है, तो अटलांटिक ड्रिफ्ट में वार्म वाटर है। The westerly is blowing over this current every warm further inland. तो the westerly blowing over this current, इस करंट से ऊपर जो वेस्टर्ली फ्लो करता है, है ना, जो वेस्ट की तरफ से हवा आता है, वो भी आइलैंड को जो अंदर वाला जो इलाका है इनलैंड मतलब कि कंटिनेंट के अंदर का जो इलाका है उसको भी वार्म कर देता है। On their way they also pick up moisture and cause a fair amount of rainfall, और हल्का फुल्का बारिश भी कराता है। Since these are permanent wind, rainfall is also fairly well distributed all throughout the year. तो ये वेस्टर्ली एक परमानेंट विंड है, तो इस कारण से क्या है ये डिस्ट्रीब्यूटेड होता है थ्रू आउट द ईयर, मतलब सालों भर होता है। It is generally heavy in the west and decrease toward the east. तो वेस्ट से ईस्ट में जाने पे कम होते जाता है। इंडिया में इसका उल्टा है, इंडिया में ईस्ट से वेस्ट जाने पे बारिश कम होता है ना। ईस्ट में जैसे मानसीराम नॉर्थ ईस्ट वाला जो इलाका है वहाँ पे सबसे ज़्यादा बारिश होता है, फिर धीरे धीरे जाते जाते राजस्थान में एकदम कम हो जाता है। लेकिन यूरोप में क्या उल्टा है, ठीक है, हैवी होता है वेस्ट में और डिक्रीज टुवर्ड ईस्ट, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग पढ़ते हैं the moderating influence of westerlies and nearness to the sea and ocean keep summer warm and winter cool in western Europe. Western Europe में समर वार्म होता है और विंटर कूल होता है, क्यों? तो वेस्टर्लीज का इन्फ्लुएंस होता है, समुद्र के किनारे का इन्फ्लुएंस होता है। In winter fogs are common, winter में फॉग कॉमन है। The type of climate is locally typically maritime and known as west European type. यहाँ का जो क्लाइमेट है उसको वेस्ट यूरोपियन टाइप क्लाइमेट बोलते हैं, जो हल्का फुल्का मैरीटाइम क्लाइमेट जैसा होता है। The moderating influence of ocean is reduced eastward, तो ईस्टवर्ड जाने पे मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस ओशन का कम होते जाता है। As as a result in central and eastern Europe summer are hot and winters are very cold. इसके कारण से मतलब समुद्र का इन्फ्लुएंस वहाँ पे कम होता जाता है, जिसके कारण से ईस्टर्न यूरोप में, सेंट्रल और ईस्टर्न यूरोप में समर काफ़ी गर्म होता है, विंटर काफ़ी ठंडा होता है। And rainfall is also less, rainfall भी कम होता जाता है। Such a climate with wide variation in annual range of temperature and moderate rainfall को कॉन्टिनेंटल क्लाइमेट। तो इस क्लाइमेट को कॉन्टिनेंटल क्लाइमेट बोलते हैं। तो कैसा क्लाइमेट? जहाँ पे काफ़ी ज़्यादा वेरिएशन हो एनुअल रेंज ऑफ टेम्परेचर में, ठीक है, एनुअल रेंज ऑफ टेम्परेचर में काफ़ी ज़्यादा वेरिएशन हो तो वहाँ पे हम लोग उसको कॉन्टिनेंटल क्लाइमेट बोलते हैं। Southern Europe come under the influence of offshore winds during summer. Southern Europe जो है ऑफशोर विंड के इन्फ्लुएंस में समर के समय आता है। Hence rainfall is confined to winter alone, इसलिए जो है रेनफॉल हमेशा विंटर में होता है। Summers are hot, long and dry. Summer जो होता है हॉट होता है, लंबा होता है और ड्राई होता है। Winters are warm and wet. This type of climate is called Mediterranean type climate. तो ये, ये पहले भी हम पढ़ा चुके हैं मेडिटेरियन टाइप क्लाइमेट कहाँ कहाँ पाया जाता है और क्या होता है। The area of north of Arctic circle, Arctic circle के जो नॉर्थ का एरिया है has an extremely cold climate. तो वहाँ तो ठंडा होगा ही, आर्कटिक सर्कल से ऊपर है, सिक्सटी सिक्स डिग्री से ऊपर है। Precipitation is very scanty and mostly in the form of snow. Precipitation काफ़ी कम होता है और अधिकांशतः स्नो के फॉर्म में होता है। Summer are short with long and warm days. Summer जो होता है शॉर्ट होता है, मतलब कि कम दिन का होता है, लेकिन उसमें जो डे होता है काफ़ी गर्म होता है और लंबा दिन होता है। The sun is visible even at midnight for a brief period. तो ये कहाँ का बात किया जा रहा है? तो नॉर्थ ऑफ आर्कटिक सर्कल का बात किया जा रहा है। तो रात में भी जो है सन दिखाई देता है थोड़े समय के लिए। The land, the land is covered with a snow for major part of the year. साल के अधिकांशतः हिस्से में लैंड जो है कवर किया रहता है स्नो से। इसको हम लोग टुंड्रा क्लाइमेट बोलते हैं, ठीक है। टुंड्रा क्या होता है, टैगा क्या होता है, सब हम पहले पढ़ा चुके हैं इसमें। Vegetation in the Mediterranean region trees are required to stand a long summer drought. Mediterranean region में ट्री को जो है समर में ड्राउट का समय फेस करना पड़ता है, hence they are small in size, इसलिए छोटे होते हैं साइज में। बट हैव डीप रूट्स, क्योंकि पानी के खोज में रूट काफ़ी अंदर तक चला जाता है, इसलिए उसके में डीप रूट पाया जाता है। Their leaves are small, thick and glossy. क्या क्या पाया जाता है? ओलिव, फिग, ग्रेप्स, ऑरेंज, ये सब पाया जाता है इस रीजन में। In the northern part beyond the Arctic circle the vegetation is of the tundra type. तो आर्कटिक सर्कल से बियॉन्ड नॉर्दर्न पार्ट में टुंड्रा टाइप का क्लाइमेट पाया जाता है, जिसमें लाइकेन पाया जाता है, मॉसेज पाया जाता है और कुछ स्टंटेड ट्री यानी छोटे हाइट वाले ट्री पाए जाते हैं। South of tundra lie the taiga region. Tundra के साउथ में टैगा रीजन होता है। It is region of coniferous forest. तो इसमें कॉनिफेरस फॉरेस्ट पाया जाता है। कॉनिफेरस फॉरेस्ट में क्या क्या पाया जाता है? तो पाइन पाया जाता है, फिर पाया जाता है। It has some coniferous trees are mostly broad leaves. Coniferous tree, tree जो है उसमें लीव्स जो है चौड़ा है। And deciduous tree which has shed their leaves. Deciduous इलाके वाले जो पेड़ होते हैं अपना पत्ता जो है विंटर में गिरा देते हैं। तो इसमें कौन कौन सा है? तो ओक है, ऐसे पोलर है, एक कॉमन है उस रीजन के लिए। In the south east of the Europe there extensive grassland called steppes. तो स्टेपिस किसको बोलते हैं? तो यूरोप के साउथ ईस्ट वाले पार्ट में ग्रासलैंड है उसको हम लोग स्टेपिस बोलते हैं। Compare to the prairies of North America this grass are shorter. तो प्रेरीज से यदि कंपेरिजन करें तो ये ग्रास जो है शॉर्टर होता है। This region extend from Danube valley in Romania to Ukraine where grasses are taller. The plains of Hungary and extension of this plain. तो हंगरी में जो प्लेन पाया जाता है भी, वो भी इसी प्लेन का एक्सटेंशन है। तो यूरोप के बारे में और हम एक जो अभी हम लोग पढ़े उसको एक बार देख लेते हैं।
तो यूरोप जो है सेकंड स्मॉलेस्ट कंटिनेंट है, शुरू में हम बताए थे, और <clears throat> ये लगभग इंडिया से तीन गुना है, ठीक है, बट स्मॉलर देन चाइना, लेकिन चाइना से छोटा है। Europe stretches from thirty five degree north से एट्टी डिग्री नॉर्थ तक। और it is also called peninsula of peninsula, इसमें इसको बोला जाता है पेनिनसुला ऑफ पेनिनसुला, क्योंकि ये यूरोप को देखा जाए तो खुद तीन तरीके से पानी से घिरा हुआ, तीन तरफ से, और इसके अंदर कई पेनिनसुला है। हम लोग पिछले मतलब कि कुछ देर पहले ही पढ़े थे। Because it has many inlets along the coast which result in formation of peninsula. To the north of Europe lies the Arctic Ocean, north में आर्कटिक ओशन है, साउथ में मेडिटेरेनियन सी है, ब्लैक सी है, कॉकसस माउंटेन है, and to the east Ural mountain, Caspian Sea, to the west lies Atlantic Ocean. Yugoslavia, Bulgaria, Greece, Romania and Albania are collective called Balkan state. Norway, Sweden, Denmark और आइसलैंड, ये चारों को स्कैंडिनेवियन कंट्रीज बोलते हैं। Northern most capital is capital city is Reykjavik in Iceland belong to Europe. जो दुनिया के सबसे नॉर्थ में जो सिटी है, कैपिटल सिटी, ठीक है, ये क्या नाम है उसका, रेक जो, ए, रेजाविक है ना, आइसलैंड का जो कैपिटल है रेजाविक, ये यूरोप में, यूरोप में ही पड़ता है। तो रेजाविक जो है याद रखिएगा दुनिया के सबसे नॉर्थ में कैपिटल सिटी है, ठीक है। सबसे highest capital city South America वाला वीडियो में हम पढ़ाए थे। The highest and lowest point Europe पर माउंट एल्ब्रस, माउंट एल्ब्रस सबसे हाईएस्ट और कैस्पियन सी सबसे लोवेस्ट है, ठीक है। वॉस्गेस माउंटेन में एक boundary between France and Germany, Vosges mountain जो है फ्रांस और जर्मनी के बीच में बाउंड्री बनाता है। आल्प जो है separate France and Italy, whereas Pyrenees separate France and Spain. तो फ्रांस और इटली के बीच में आल्प्स बनाता है, फ्रांस और जर्मनी के बीच में वॉस्गेस माउंटेन बनाता है, और फ्रांस और स्पेन के बीच में पेरेनिस बनाता है। ये भी एक माउंटेन का नाम है पायरेनिस, ठीक है। Paris lie on bank of river Seine, river Seine जो है रिवर सीन के किनारे पेरिस नदी है। वॉर्सो जो पोलैंड का पोलैंड का कैपिटल है वॉर्सो, यहाँ पे एक पैक्ट भी हुआ था। Lies on the river of Vistula, Warsaw जो है रिवर विस्तुला के किनारे है। That outflows to the Baltic Sea in river, जो बाल्टिक सी में गिरती है। Rhine river flows through rift valley from Alps to North Sea to form boundary between France and Germany. France और जर्मनी के बीच में ए, जो राइन रिवर है वो भी बाउंड्री बनाती है फ्रांस और जर्मनी के बीच में, ठीक है। Volga is Europe longest river, Volga जो यूरोप का सबसे लंबा नदी है। Danube is the only river that touches the eight countries, ठीक है। <clears throat> वोल्गा एक ऐसा नदी है जो यूरोप का सबसे लंबा है, और डैन्यूब एक ऐसा नदी है, ये मतलब दुनिया में एकमात्र नदी है जो आठ कंट्री से क्रॉस करती है, ठीक है। आठ कंट्री से क्रॉस करने वाली एक ही नदी है, इसका नाम है डैन्यूब रिवर। और इसके किनारे जो फेमस शहर है कौन कौन है, तो बुडापेस्ट है, बेलग्रेड है, ठीक है। Mediterranean region are specialised in horticulture, जो मेडिटेरेनियन रीजन वो हॉर्टिकल्चर में स्पेशलाइज्ड है, मतलब फल और फूल उगाने में। Steppes are for wheat, sugar based and extensive farming.
और कॉटन कल्टीवेशन के लिए कौन फेमस है? तो चर्नोजिम का जो इलाका है, chernozem region around Black Sea, Black Sea के चारों तरफ का जो इलाका है कॉटन कल्टीवेशन के लिए फेमस है। Continental shelf around the Europe including Dogger Bank are rich in fish. Continental shelf मतलब कि जहाँ समुद्र से और कॉन्टिनेंट का मतलब कि जो कॉन्टिनेंट का किनारे वाला इलाका है समुद्र से मिलने वाला, वो फिश फिशिंग के लिए स्पेशल ग्राउंड है, मतलब कि काफ़ी अच्छा इलाका है। The major minerals Europe are coal, iron, copper and petroleum. Petroleum is obtained from North Sea, petroleum North Sea से निकलता है। Black Sea and Caucasus region, यहाँ से पेट्रोलियम निकलता है, नॉर्थ सी, ब्लैक सी और कॉकेशस माउंटेन से। Lorraine fields of France, Kiruna and Gällivare in Sweden are famous for iron mining. Ruhr region in Germany famous coal mining. तो रूर रीजन को हिस्ट्री में भी पढ़ना था, यदि आप फ्रेंच रेवोल्यूशन या फिर वर्ल्ड वार वन वाला रीजन जो पढ़े होंगे आप, तो वहाँ पे आपको पता होगा रूर रीजन जो है जर्मनी का है, कोल के लिए फेमस है। The Kiel canal links Baltic Sea to Hamburg on the Atlantic Sea. तो बाल्टिक सी को अटलांटिक सी से जोड़ता है कील कैनाल, जैसे स्वेज कैनाल, पनामा कैनाल वगैरह बनाया गया ना, दो ओशियन को जोड़ते हुए, मेडिटेरेनियन को रेड सी से जोड़ता है, ठीक है, एक पैसिफिक को कैस्पी, पैसिफिक को अटलांटिक से जोड़ता है, उसी तरीके से कील कैनाल जो है अटलांटिक को बाल्टिक सी से जोड़ता है। England and France are linked by submarine tunnel from Dover to Calais called English Channel. English और इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में इंग्लिश चैनल है, ठीक है। तो ये हम लोग यूरोप के बारे में यहाँ पे रिवाइज कर लिए। तो यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।